मैं सदानंद गुलाबराव ठेंगिल मान खटाव मतदार संघ से मेरा बूथ क्रमांक सेवेंटी फोर है और मैं माढा लोकसभा मतदार संघ के अंतर्गत बोल रहा हूँ। अ, मेरा ये सवाल है कि आपने आर्थिक रूपों से रूप से पिछड़ों को आरक्षण देने का ऐतिहासिक फैसला किया है, लेकिन विपक्ष इस पर भांति भांति की अफवाह फैला रहा है। कोई बोल रहा है कि चुनाव सामने है इसलिए आपने ऐसा किया, कोई बोल रहा है कि इनकम टैक्स में सिर्फ ढाई लाख तक ही छूट है, तो फिर आपने आठ लाख की लिमिट क्यों रखी? इसके अलावा जब कॉलेज और शिक्षा संस्थानों में सीटें सीमित है तो आरक्षण का क्या मतलब है? हमें इन सवालों पर क्या दे- जवाब देना चाहिए?
बसा सदानंद बसा। देखिए सदानंद, अगर हमारे निर्णय में ताकत न होती तो इन लोगों की नींद हराम जो हो गई है ना, वो नहीं होती। ये झूठ और अफवाह फैलाने के लिए उनको मैदान में आना पड़ा है, वो नहीं। इसका मतलब, इसका मतलब हुआ कि हमने सही काम किया है, देश के लिए काम किया है, राजनीति से ऊपर उठ करके काम किया है, तब जाकर के इनकी नींद खराब हो गई है। और इसलिए झूठ बोलना, अफवाह फैलाना, यही उनके पास बचा हुआ है। साथियों, सबका साथ सबका विकास हमारी सरकार की कार्य संस्कृति का मूल मंत्र है। आजादी के बाद पहली बार केंद्र की भाजपा सरकार ने इतनी बड़ी पहल की है। संविधान में संशोधन करके सामान्य वर्ग के गरीबों को शैक्षणिक संस्थाओं और सरकारी सेवाओं में 10% आरक्षण की व्यवस्था की गई है। उन्होंने तो कभी सामाजिक न्याय के लिए ऐसा कुछ किया नहीं, और जब हमने किया तो वो सोते हुए पकड़े गए। 48 घंटे में यह बिल पारित हो गया और यह लोग अभी भी बेहोशी से बाहर नहीं आ पा रहे हैं। और जब जनता के व्यापक हित में हमने ऐसा ऐतिहासिक फैसला लिया है तो पॉलिटिकल पार्टियों का विरोध या फिर उनकी ऐसी चालें स्वाभाविक हैं। अगर संविधान में संशोधन न किया होता तो ये संभव नहीं था। संविधान में संशोधन किए बिना कोई भी पार्टी निर्णय करती तो मैं खुद उसका आलोचना करता।
जो लोग मुझे कहते हैं कि मैंने फैसला चुनाव के लिए किया, तो मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि देश में चुनाव कब नहीं होता है भाई? अगर मैं इससे पहले थोड़ा फैसला करता, दो तीन महीने पहले, तो लोग बोलते कि पांच राज्यों के चुनाव के फायदे के लिए किया। अगर उससे पहले करता तो कहते कि कर्नाटक के चुनाव के फायदे के लिए किया। अगर उससे भी पहले करता तो कहते कि गुजरात के चुनाव के फायदे के लिए किया। हमारे यहां चुनाव तो बारह महीना चलते रहते हैं जी। तो सवाल यह है कि आखिर में ये फैसला कब करता? और संविधान संशोधन, ये इसकी मूल बात है। और जो लोग आठ लाख रुपए की लिमिट की बात कर रहे हैं, तो मैं उन्हें बताना चाहता हूं कि देश में ओबीसी क्रीमी लेयर का कट ऑफ भी आठ लाख रुपए है। इसी हिसाब से इनका भी कट ऑफ आठ लाख रखा गया है। जहां तक इनकम टैक्स की बात है, जहां तक इनकम टैक्स की बात है, तो ढाई लाख की छूट तो व्यक्तिगत आमदनी पर है, जबकि आठ लाख रुपए की लिमिट, ये जो आरक्षण है उसमें वो पूरे परिवार के लिए है। और यह भी लोगों को समझना चाहिए कि जो ढाई लाख ढाई लाख बोलते हैं ना, उनको समझना चाहिए साढ़े चार लाख तक की आमदनी वालों को बिल्कुल ना के बराबर एक प्रकार से फॉर्म ही भरना पड़ता है। तो अगर एक परिवार में पति पत्नी परिवार मिलाकर आठ लाख कमाते हैं, मान लीजिए पति साढ़े चार लाख कमाते हैं, पत्नी साढ़े तीन लाख कमाती है, तो आज भी ऐसा परिवार दस पंद्रह हजार से ज्यादा टैक्स नहीं भरते। जहां तक सीटों की बात है, तो मैं आश्वासन देना चाहता हूं कि हम हर एक शिक्षण संस्थान में दस प्रतिशत सीटें भी बढ़ाएंगे, ताकि रिजर्वेशन तो बढ़े, लेकिन हर किसी को अवसर भी मिले। हमारा ये भी आश्वासन है कि किसी के साथ अन्याय नहीं होगा।
एससी हो, एसटी हो या ओबीसी हो, सबके आरक्षण वैसे के वैसे ही बने रहेंगे, बल्कि संविधान संशोधन करके 10% आरक्षण से अवसरों का नया द्वार खुलेगा। हमारे कार्यकर्ताओं का दायित्व है कि वो इस बारे में जनता को जागरूक करें, जनता को बताएं कि यह कितना बड़ा और एक बहुत बड़े वर्ग को न्याय दिलाने वाला फैसला है। अपने बूथ के हर व्यक्ति से संपर्क करें। अगर कोई विपक्ष के दुष्प्रचार की वजह से झूठ का शिकार बन गया है तो उसको इसके बारे में समझाएं ताकि वह सही और गलत का भेद समझ सकें। एक और सुझाव मैं आपको देना चाहता हूं। पिछले दिनों मुझे इंदौर से बहुत चिट्ठियां आई। इंदौर ने क्या किया, उन्होंने ये 10% आरक्षण जिन जिन समाजों को मिल रहा है, जिनको पहले कुछ नहीं मिला, उन समाजों की मीटिंगें की, कमेटियां बनाई और घर घर जाकर के लोगों से हस्ताक्षर लेकर के मुझे लाखों हस्ताक्षरों के साथ चिट्ठियां भेजना शुरू किया है। आप भी अपने इलाके में ग्राम सभा करके सरकार के इस निर्णय का एक अभिनंदन प्रस्ताव पारित कर सकते हैं। आप भी अपने इलाके में घर घर जाकर के हस्ताक्षर लेकर के एक अभिनंदन पत्र तैयार कर सकते हैं जो सरकार को भेज सकते हैं। और जब सरकार में बैठे अफसर ये देखेंगे तो उनका भी उत्साह बढ़ेगा काम करने का। तो मैं चाहूंगा कि हम सिर्फ खुद सवाल पूछे और जानकारी लेकर के घर बैठ जाए, ऐसा नहीं। आपका मेरा आग्रह है कि बहुत बड़ा हस्ताक्षर अभियान कीजिए, हर गांव में जाकर के प्रस्ताव पारित करिए।